Hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी तुरपाई करना। तो तुरपाई करना एक बेसिक सिलाई होता है जिसे कि हम किसी भी फैब्रिक के जो एजेस होते हैं, जो साइड्स होते हैं, उन्हें कंप्लीट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये देखिए, ये कपड़े का बिल्कुल कॉर्नर है, साइड है, और इसे हम फोल्ड देके तुरपाई करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपने इस फैब्रिक को फोल्ड करूँगी। तो डबल फोल्ड लें, इस तरह से सिंगल फोल्ड लिया और एक और फोल्ड लें और थोड़ा सा इसको दबाते हुए सेट कर लें। तो अगर आपका कपड़ा ऐसा है जो कि फोल्ड देने से सेट हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो आप इसे प्रेस भी दे सकते हैं, जिससे कि काम आपका काफ़ी आसान हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने एक नॉर्मल सुई ली है और धागा डाला है। तो धागा यहाँ मैंने अलग रंग का लिया है जिससे कि आपको स्टिच अच्छे से दिखाई दे। आप हमेशा सेम धागा यूज़ करें जो आपके फैब्रिक का कलर है उससे। और यहाँ मैंने धागा सिंगल धागा लिया है और नीचे की तरफ एक छोटी सी गांठ बांध दी है। तो एक धागा हम थोड़ा सा खींच के लंबा कर लेंगे और दूसरा थोड़ा सा छोटा होगा, एक तरफ से छोटा एक तरफ से लंबा। चलिए अब हम एक तरफ से तुरपाई देना शुरू करेंगे। तो जो भी आपने फोल्ड दिया है इस तरह, अब यहाँ से हम जो हमारा कपड़ा है वो उसका छोटा सा भाग हम सुई के अंदर लेंगे और फिर जो ऊपर वाला जो हमारा फोल्डेड वाला हिस्सा है कपड़े का उसके अंदर ले जाते हुए धागे को खींचेंगे। यहाँ देखें आप, हमने यहाँ पे पहले कपड़े का छोटा सा हिस्सा लिया इस तरह और फिर ऊपर वाला जो फोल्डेड कपड़ा है उसमें भी हमने छोटा सा हिस्सा लेके ऊपर की तरफ धागे को खींच लिया है। तो बहुत ही आसान तरीका है। तो ये देखिए, पहले थोड़ा सा कपड़ा लें और फिर ऊपर जो फोल्डेड कपड़ा है उसमें सुई को ले जाके धागे को खींच लें। ये देखिए, एक बार फिर से पहले हमने थोड़ा सा कपड़ा लेना है, उसके बाद ऊपर का जो फोल्डेड कपड़ा है उसे हमने लिया है थोड़ा सा और फिर हमने धागे को खींच लिया है। थोड़ा थोड़ा गैप देते हुए हमें ये सिलाई लेनी है सेम तरीके से। ध्यान दें कि जो आपका गैप है वो बराबर हो, जिससे कि हमें जब सीधी तरफ सिलाई दिखाई देगी तो वो बिल्कुल इक्वल डिस्टेंस पे होगी। तो ये देखिए, बहुत ही आसान है इसे करना। छोटा सा भाग लें कपड़े का और ऊपर के फोल्डेड कपड़े की तरफ डालते हुए धागे को खींच लेना है।
अब लास्ट में हमें सिलाई को ख़त्म करने के लिए यहाँ पे डबल गांठ लगाना है। ये देखिए पहला, और फिर वहीं से हमें दूसरी गांठ भी निकालनी है, जिससे कि हमारी सिलाई वहीं पे लॉक हो जाएगी, निकलेगी नहीं। तो ये देखिए, ये है इसका एंड रिज़ल्ट और सीधी तरफ़ से ये इस तरह लगेगा। बहुत ही छोटी छोटी सिलाई और क्लीन सिलाई आपको सीधी तरफ़ से दिखाई देगी। तो इसे करना बहुत ही आसान था। उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नीचे कमेंट करें। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.